नमस्कार दोस्तों, Rural Story channel पर आपका स्वागत है और मेरा नाम Mukesh Kumar है। आज के वीडियो में हम जो हमारा Heater है, जो ब्लोअर है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जो और भी क्वेश्चन रह गए थे, कॉस्ट डायग्राम और किससे कैसे बनवाया उससे रिलेटेड, और क्या ह्यूमिडिटी की प्रॉब्लम होती है, तो उन सब की से रिलेटेड क्वेश्चन का आंसर दूंगा मैं। तो जो प्रॉपर डायग्राम था वो तो नहीं अवेलेबल है अभी, तो मैं आपको एक जो इंटरनेट पर मुझे इससे बिल्कुल रिलेटेड जो डायग्राम मिले उसी से बता रहा हूँ। तो साथ ही साथ मैं आपको दिखा भी दूंगा कि कैसे काम करता है वो, जो डायग्राम है उस तरीके से कैसे काम करता है। तो सबसे पहले तो कि इसकी कॉस्ट कितनी आई है, तो इसकी कॉस्ट लगभग पचास साठ हज़ार आई है बनवाने में और उसके साथ रनिंग कॉस्ट वगैरह सब कुछ। और डेली एक क्विंटल के आसपास है लकड़ी लगती है इसकी। लगभग हमारे अगर एक महीने चलेगा तो कुछ बीस तीस क्विंटल लकड़ी का खर्चा आएगा। ये हीट एक्सचेंजर कितना होते हैं, जैसे सेल ट्यूब हीट एक्सचेंजर होते हैं, जो एक ट्यूब के अंदर दो अलग अलग कंपार्टमेंट होते हैं, जिसमें एक में अलग फ्लूइड रहता है और दूसरे के अंदर अलग रहता है। तो ये दोनों आपस में मिक्स नहीं होते, लेकिन उन दोनों में आपस की हीट एक्सचेंज हो जाती है। जैसे एक ज़्यादा गर्म है, एक ठंडा है, तो वो दोनों ही मिलकर जो आपस में एक दूरी तय करेंगे तो उससे हीट एक्सचेंज हो जाएगी आपस में। जो ज़्यादा गर्म था वो नॉर्मल हो जाएगा और ज़्यादा ज़्यादा ठंडा था वो भी नॉर्मल हो जाएगा। तो इसी तरह से ये काम करता है। जैसे एक के अंदर अगर एक कंपार्टमेंट में आग जल रही है तो वो एक अलग है, उसके अंदर आग जल रही है तो ज़्यादा टेम्परेचर है, और दूसरे एक से एक रूम से हवा ले ले रहा है, दूसरे कंपार्टमेंट में रूम से हवा जा रही है, तो वो कंपार्टमेंट एक अलग है जिसमें ठंडी हवा जा रही है। तो एक के अंदर आग जल रही है इसलिए वो ज़्यादा गर्म है, और एक के अंदर रूम से हवा जा रही है तो इसलिए वो ठंडा है। तो दोनों आपस में मिलकर आग वाले में ज़्यादा टेम्परेचर है, इसके लिए इसकी हीट रूम की हवा जो है उस वाले में ट्रांसफ़र हो रही है, और इसी कारण से जो हमारे रूम में वापस हवा आती है वो बहुत ज़्यादा गर्म होती है। तो उसमें एक दो क्वेश्चन ये भी थे कि धुआं नहीं आता है क्या, या फिर हमें जो जो ह्यूमिडिटी की प्रॉब्लम आएगी या फिर नहीं। तो धुआं इसमें नहीं आता है, अगर कोई लीकेज वगैरह रह जाए तो आ सकता है, अदरवाइज़ धुआं नहीं आएगा, क्योंकि ये दो अलग अलग कंपार्टमेंट है, आपस में मिक्स नहीं होते। और दूसरा कि क्या इसमें जो ह्यूमिडिटी कम होगी तो उसको कैसे कंट्रोल करेंगे। तो हम इसको सिर्फ रात में चला रहे हैं, दिन में फ्रेश एयर दे रहे हैं, उस टाइम चालू नहीं कर रहे हैं। और रात में हमारा जब टेम्परेचर कम हो रहा है तो उसी टाइम चला रहे हैं। हमारा टेम्परेचर रूम का लगभग बाहर काफ़ी ज़्यादा ठंडा है इस टाइम, तो उस हिसाब से अगर न चलाते, अभी हमारा रूम का टेम्परेचर दस डिग्री के आसपास होता, लेकिन अभी चौदह डिग्री के आसपास है और रात भर चलता रहेगा तो ये चौदह आराम से मेंटेन रहेगा। फिर भी कम है, लेकिन दस डिग्री से ज़्यादा बेटर है। कुछ हमारा प्रोडक्शन चालू है, रनिंग हो रहा है, बिल्कुल ही बंद नहीं हुआ दस डिग्री के चलते, तो वो एक फ़ायदा भी है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा है इसका। चार डिग्री का डिफरेंस रख पाना काफ़ी बड़ी बात है। इतने बड़े फार्म में छः हज़ार स्क्वायर फुट बहुत बड़ा एरिया हो जाता है।
और अगर इलेक्ट्रिक Heater लगाते हैं इसके अंदर तो उनका तो पता ही नहीं चलेगा कि ये चल रहे हैं। और ह्यूमिडिटी की बात रही तो इसमें जब हम रात को चलाते हैं तो हम वाटरिंग के बाद ह्यूमिडिटी हमारे रूम में ज़्यादा हो जाती है। फ्रेश एयर हम देते हैं वाटरिंग के बाद, लेकिन फिर भी ज़्यादा ही रहती है। तो 85 हम 75 के आसपास हम रखते हैं ताकि जो इंक्रीज़ होगी तो उसके बाद वो 99 के पार ना चली जाए, तो इसलिए हम थोड़ी कम ही रखते हैं। जो ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो रही है उसके अगर वो हमारा ब्लोअर कम भी कर रहा है तो हमारे रूम में काफ़ी ज़्यादा ह्यूमिडिटी है अभी भी, तो उसका कोई इशू नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी तो फिर हम रूम में वाटरिंग, पानी छिड़कना, पानी डालना फर्श पर, वो सब काम कर देंगे। लेकिन हमारी ज़्यादा ही कहीं ज़्यादा होने की प्रॉब्लम है। अगर हम ब्लोअर चलाते हैं तो भी हमारी ह्यूमिडिटी कम नहीं हो रही है ज़्यादा। इसका कोई इशू नहीं है कि ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी। अगर कम होती भी है तो वो हम पानी अगर डाल दें फर्श पर तो आसानी से ख़त्म हो जाएगी, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। और हमारे पास तो ऐसी प्रॉब्लम है भी नहीं। और साथ ही एक ये भी कि इसी से रिलेटेड कि अगर हम कोयले का यूज़ कर सकते हैं, कोयले का यूज़ आप कर सकते हो, लेकिन उसमें फिर ऐसा होना चाहिए कि आपके रूम में बिल्कुल किसी भी प्रकार का स्मोक नहीं होना चाहिए। अगर धुआँ होगा तो वो आपकी मशरूम को बहुत जल्दी कलर चेंज कर देगा, मशरूम का बहुत जल्दी ब्राउन होने लगेगी, तो उसका फिर कोई सोल्यूशन नहीं होगा। कोई भी आप ऐसा पेस्टिसाइड या फिर फंगीसाइड वगैरह कुछ भी, जैसे ब्लीचिंग पाउडर है, वो भी डालने से कोई फ़ायदा नहीं है उसका। वो तो उसी उसके बाद ही प्रॉब्लम सॉल्व होगी। जब तक आप वो उसमें जो ख़राब मशरूम है उसको तोड़ नहीं लोगे तब तक प्रॉब्लम सही नहीं होगी। ये तो वो हो गए कि ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर वाला हो गया क्वेश्चन। लेकिन अभी हमने, मैंने जो जैसे बताया था कि हम और इंस्टॉलेशन करेंगे, तो ये तो है जैसे ये हमने पाइप लगाई है, लेकिन फिर भी अभी भी काम बाकी है इसमें। जैसे और भी हम ये कर सकते हैं कि इसको चारों तरफ से ले जाकर, यहाँ से ले जाकर और फिर पूरी रूम के अंदर फिर ला दें इसकी हीट। लेकिन अभी भी हमारा थोड़ा बहुत काम हो रहा है, जैसे जो हमें हीटिंग करनी थी वो अभी हो रही है, तो इसलिए हमें, हमने एक ही पाइप लगाई है यहाँ तक, ताकि इस बड़े कंपार्टमेंट में, खाली जो कंपार्टमेंट है यहाँ पर हीट आए और हम जब फ्रेश एयर दें या फिर जब भी जो भी एयर सर्कुलेशन हो तो उसके कारण पूरे रूम में हीट फैल जाए। और ये तो वो पाइप है जो Boiler की जो ऊपर की पाइप थी जिससे हीट आ रही थी, वो पाइप हमने वहाँ पर लगाई है। और जो नीचे की पाइप है उसमें ये ब्लोअर लगाया है, ये छोटा ही ब्लोअर है, तो ये हमने लगाया है, जिसकी एक पाइप यहाँ से जाकर और ये फिर हवा रूम की हवा लेता है और रूम की हवा लेकर फिर गर्म होकर वहाँ से आती है। और ये इतनी ज़्यादा गर्म है कि मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि इसका टेम्परेचर 160 के पार जा रहा था। इतनी गर्म हवा अगर कंटिन्यूस फ्लो होती रहेगी तो अपने आप ही वो अच्छे से मेंटेन कर लेगी। और इस पाइप में छोटे होल भी है, यहाँ पर रखे हैं, एक एक फीट की दूरी पर ये होल हमने रखी है जो पूरी पाइप में है। लेकिन अभी भी हमें इसके अंदर इतनी हीट है ज़्यादा कि एक तो आपको वो कलर चेंज दिखाई दे रही दे ही रहा है ये दीवार का, ये फ्लो ऊपर की तरफ बन बना हुआ है ये। लेकिन हमने इसके आगे ये जैसे हमने इतनी लगा दी तो इसके आगे हमने रबड़ की पाइप लगाई थी जो ट्यूबवेल वगैरह में पानी के लिए काम में ली जाती है, तो वो पाइप हमने उस कॉर्नर तक लगाई थी। लेकिन क्या हुआ कि उसमें भी होल थे, लेकिन क्या हुआ कि यहाँ पर हीट बहुत ज़्यादा थी, 150 डिग्री का टेम्परेचर वहाँ पर था, उस कॉर्नर पर मैंने दिखाया था। लेकिन ब्लोअर चलाने से वो और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा था इस कॉर्नर पर, यहाँ पर, तो वो पाइप ही पूरी पिघलने लगी, तो इसलिए हमने वो हटा दी। लगाई थी कुछ 10 मिनट ही चली वो, लेकिन बहुत ज़्यादा हीट थी तो इसके कारण वो हमने हटा दी। अभी ये सिर्फ एक ही पाइप है, सब कुछ लोहे का है। तो ये एक पाइप है अभी, और ये ब्लोअर <laughs> छोटा ही मेरे ख्याल से कुछ सत्तर अस्सी वाट का, सत्तर अस्सी वाट की मोटर है इस पर, तो ज़्यादा बड़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी भी कंजप्शन नहीं होता है। और वैसे हमारे यहाँ पर तो फिर भी जो इन्वर्टर है, सोलर इन्वर्टर, तो सोलर पर सब कुछ चल रहा है, तो वो है। और ये हमारे रूम का टेम्परेचर है, अभी रूम का टेम्परेचर है चौदह पॉइंट छः और ह्यूमिडिटी नाइन्टी नाइन है। ये भले ही नाइन्टी नाइन है, लेकिन अगर हम इसकी पाँच मिनट ही फ्रेश एयर दे दें तो ये वापस से एट्टी फाइव के आसपास आ जाएगी। जो हमने वाटरिंग करी उसके कारण ये नाइन्टी नाइन पर चली जाती है। तो दोस्तों ये तो था अंदर का पार्ट और साथ ही मैं आपको बाहर से भी दिखा दूंगा, लेकिन अभी रात का टाइम है, अंधेरा है, तो मैं आपको बाहर सुबह जल्दी दिखाऊंगा और साथ में डिटेल और भी बताऊंगा कि कैसे ये काम करता है और कैसे हमने इंस्टॉलेशन की करी है, कैसे इसको भट्टी की तरह काम में लिया है, इंसुलेशन कैसे करी है, तो वो सब मैं आपको दिखाऊंगा। तो जैसे दोस्तों ये नीचे की पाइप है जिसमें अंदर ब्लोअर लगा है, और ये ऊपर की पाइप है जिससे जो हीट है वो जा रही है। तो ये यहाँ पर आती है और इसके अंदर एक दो कैबिन अलग-अलग जैसे दिखाता हूँ, ये अभी चल भी रहा है, आग जल रही है। तो इसके अंदर यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा आपको, ये अंदर पाइप है, कुछ सत्रह अठारह पाइपें लगी है, पाइप लगी है इसके अंदर, और दो अलग अलग चैम्बर है, जैसे मैं आपको डायग्राम भी दिखाऊंगा। एक पाइप से इन पाइप के थ्रू होकर और जो स्मोक जा रहा है वो वहाँ ऊपर जाकर और बाहर निकल रहा है, और जो पाइप के आसपास का जैसे एरिया है वो गर्म होकर और इन इस ये पाइप है इनसे मिलकर और ऊपर की जो पाइप है उसमें हीट जा रही है।
तो आई होप दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही साथ हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और, और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट ज़रूर कीजिए कि आपको डेली आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो comment section में ज़रूर लिखिए। अगर आपको मुझसे कांटेक्ट करना है तो आप मुझे Instagram पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। मेरी Instagram आईडी यहाँ पर आपको मिल जाएगी इस कॉर्नर में या फिर इस कॉर्नर में, दोनों में एक साइड में मिल जाएगी। और साथ ही साथ मेरी Instagram आईडी है iam_mr.kumar, तो आप मुझे वहाँ पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं और आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।
तो जैसे मैं आपको ड्रम से दिखाता हूँ, जैसे ये ड्रम है और इसी की तरह इसके अंदर भी ये ड्रम है, जो ऊपर पाइप लगी है वो ऊपर का हिस्सा मान लो आप। तो इसके अंदर मैंने इस तरह से होल करके और नीचे तक पाइप लगा दी। उसके बाद क्या हुआ कि ड्रम का जो बीच का एरिया है, जो पाइप लगाई है वो पाइप नीचे से ऊपर ऊपर तक जा रही है और नीचे मैं आग जला रहा हूँ इसके नीचे, और वो पाइप के थ्रू होकर हीट ऊपर स्मोक वगैरह सब कुछ आ रहा है। लेकिन जो बीच का एरिया खाली रह गया, मान लो कि एक पाइप से दूसरी पाइप के बीच का जो एरिया खाली रह गया, उसमें से एक पाइप मैंने यहाँ पर निकाल दी और एक यहाँ निकाल दी। जो यहाँ से हीट दूंगा वो यहाँ से आएगी और जो आपस में मिक्स भी नहीं होगी। तो इस तरह से काम करता है। मैं आपको डायग्राम वगैरह भी दिखा दूंगा। वैसे डायग्राम इसका तो नहीं है मेरे पास, लेकिन फिर भी जो इंटरनेट पर अवेलेबल है उनके थ्रू जो इससे बिल्कुल हूबहू मैच करता है उसका मैं आपको दिखा दूंगा।